लंबी प्रतीक्षा के बाद Azad IAS Academy के गाज़ियाबाद सेंटर पे ऑफलाइन बैच प्रारंभ हो रहे हैं। तो आप सभी में से जो भी छात्र ऑफलाइन बैच को लेकर प्रतीक्षा कर रहे थे, लगातार आप लोग फ़ोन कॉल कर रहे थे, क्वेरी कर रहे थे, तो अब आप सभी की प्रतीक्षा समाप्त हुई। आप सभी आ सकते हैं 16 July को। 16 July को संस्थान में Workshop Session है, जिसमें हम IAS और पीसीएस एग्ज़ाम को लेकर के एक विस्तृत चर्चा पर चर्चा करेंगे। हर एक सब्जेक्ट को लेकर डिस्कस करेंगे, एग्ज़ाम की प्रवृत्ति को लेकर डिस्कस करेंगे और इसके बाद 18 July से आप सभी की Class प्रारंभ होगी। तो आप सभी का मोस्ट welcome है, आप सभी आ सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप सभी को एक रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अभी रजिस्ट्रेशन ओपन है, सीटें बहुत ही लिमिटेड हैं, इसलिए आप सभी समय से अपना रजिस्ट्रेशन करवा लें। देखिए, एक बार मैं आपको थोड़ा सा सूचित कर देता हूँ, बता देता हूँ कि कैसे आपके ऑफलाइन बैच कंडक्ट किए जाएंगे। देखिए, सुबह से आपकी Class प्रारंभ होगी, साढ़े नौ बजे आप संस्था आ जाएंगे, दस बजे से आपकी Class प्रारंभ हो जाएगी। सबसे पहले आपका एक आंसर राइटिंग सेशन होगा, जिसमें आपको मेंस आंसर राइटिंग को लेकर एक क्वेश्चन दिया जाएगा, उसको आप लोग लिखेंगे, वहाँ पे आपकी कॉपी चेक करके आपको दी जाएगी। तो एक तो आपका मेंस आंसर राइटिंग सेशन है। इसके बाद आपकी सब्जेक्ट क्लासेस चालू होंगी। सबसे पहले जो सब्जेक्ट अभी प्रारंभ हो रहा है वो इतिहास की विषय वस्तु के साथ ये सेशन प्रारंभ होगा। तो प्राचीन भारत का इतिहास की विषय वस्तु आपकी प्रारंभ होगी, ठीक है। तो शुरुआत से बिल्कुल बिगिनिंग जीरो से लेकर के चलेंगे। इसके बाद आपका आधुनिक भारत का इतिहास, दूसरी Class आपकी होगी आधुनिक भारत के इतिहास की। इसके बाद अगली Class जो आपकी होगी वो करंट अफेयर्स से जुड़ी होगी और इसके बाद अगली Class आपकी सी सेट की होगी। यानी संस्था में आपको लगभग लगभग छः बजे तक आपको संस्थान में उपस्थित रहना है। सी सेट की Class जो आपकी रहेगी अल्टरनेट डेज पे रहेगी और मंडे टू फ्राइडे आपकी ये क्लासेस रहेंगी। संडे को आपका टेस्ट होगा, टेस्ट आपका संडे को कंडक्ट होगा, प्रीलिम्स ओरिएंटेड जो टेस्ट होगा उसके टॉपिक भी पहले आपको सूचित कर दिए जाएंगे। तो ये पूरा प्रोफार्मा आपके क्लासेस के लिए बनाया गया है, ठीक है। तो आप सभी 16 तारीख को आइए, 16 तारीख को Workshop Session है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको संस्थान का एड्रेस मिल जाएगा, या फिर गूगल में आप सर्च करेंगे Azad IAS Academy तो आपको लोकेशन मिल जाएगी गाज़ियाबाद की। ये सेंटर आपका उत्तर प्रदेश के गाज़ियाबाद में है और गाज़ियाबाद में आप रेलवे स्टेशन पे आएंगे, गाज़ियाबाद जंक्शन रेलवे स्टेशन है। सिटी साइड आप वापस लौटिएगा, सिटी साइड जो आपका है वहाँ से आपको राकेश मार्ग आना है। राकेश मार्ग में ही आपका यहाँ पे नेहरू नगर थर्ड पड़ता है। राकेश मार्ग के अंदर आएंगे तो यहाँ पे मदन स्वीट है, मदन स्वीट के जस्ट बगल में आपका सेंटर पड़ता है। तो आप सभी आ सकते हैं, यहाँ पे क्लासेस कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन आपके मतलब आपके यही दो तीन चार दिन रजिस्ट्रेशन ओपन है, इसके बाद क्लोज हो जाएंगे ऑफलाइन के। जैसे ही सीटें फुल होंगी रजिस्ट्रेशन हम क्लोज कर देंगे। रजिस्ट्रेशन शुल्क आपकी बहुत नाम मात्र की है, उसमें आपको संस्थान की कुछ ड्रेसेस भी दी जाएंगी, उस ड्रेस के साथ आप संस्थान में आएंगे। और इसके बाद आप सभी जब यहाँ पे आएंगे आपको क्लास नोट्स सारे बनाए जाएंगे, बुक्स भी आपको संस्थान में बुक्स वगैरह सारी चीज़ें उपलब्धता सुनिश्चित कराई जाएगी। फ़ीस बहुत नॉमिनल है, फ़ीस मतलब हमने बहुत कम कर दी है, तो फीस को लेकर के आपको कांटेक्ट कर लेना है, संस्थान में आप कांटेक्ट करेंगे सारी सूचना आपको मिल जाएगी, आपको परेशान नहीं होना किसी को, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुके हैं आप सभी के। आप सभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए या फिर azad ias academy के एप्लीकेशन में चले जाइए। ये आपका एप्लीकेशन है ना azad ias academy का, azad ias academy के एप्लीकेशन में जाएंगे तो आपको वहाँ पर सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है, वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो एक बार मैं आपको, ये आपका azad ias academy का एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर पे है, इस ऐप में जाएंगे तो यहाँ पर आपको ऑफलाइन बैच का रजिस्ट्रेशन अलग है, लाइव ऑफलाइन बैच वाले में मत कर दीजिएगा। ऑफलाइन बैच में यही आपको इसी तरीके से जो थंबनेल है ना, ये थंबनेल लगा होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आप थंबनेल देख रहे हैं, ऐसे वाइट कलर का थंबनेल होगा और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है रजिस्ट्रेशन की, तो आप रजिस्टर्ड कर दीजिए। मैं आपको नंबर बता देता हूँ, इन नंबर पे आप अपनी सूचना दे सकते हैं, पूर्व सूचना कि आप आ रहे हैं, है ना, nine one one five two six nine seven eight nine. यदि आप संस्थान आएंगे तो यहाँ पर आपके जो है आपको संस्थान के द्वारा देखो कोई हॉस्टल सुविधा नहीं दी जाती है, यहाँ पे आपकी मदद कर दी जाएगी रूम वगैरह को लेकर के, आपको सूचित कर दिया जाएगा, आपको रूम वगैरह को लेकर के आपको जगह सुनिश्चित करा दी जाएगी, आप आराम से वहाँ पे रुक सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ज़्यादा आपको आ, कोई बहुत दिक्कतें नहीं होंगी, संस्थान में आपको सारी मदद की जाएगी। लेकिन मैंने वही बताया, सीटें बहुत लिमिटेड हैं, ये ध्यान रखिएगा, इस पर जो है आपको ध्यान रखना है। तो ऑफलाइन बैच आपका प्रारंभ हो रहा है, तो सुबह आपकी आंसर राइटिंग की Class होगी, लिखना सीखें, फिर आपकी एंशिएंट हिस्ट्री की Class है, फिर आधुनिक भारत की Class है, फिर आपकी करंट अफेयर्स की Class होगी और इसके बाद फिर आपकी सी सेट की Class होगी। इसके बाद एक monthly magazine current affairs PDF form पे आपको संस्थान के द्वारा उपलब्ध होती है, चक्रव्यूह करंट अफेयर्स, तो ये मैगजीन आप पढ़ सकते हैं, या फिर सिविल सर्विसेज क्रॉनिकल, एक मैगजीन आपको मंथली खुद से सेल्फ स्टडी से पढ़नी होगी। साथ में आपको एनसीईआरटी बुक जो संस्थान के द्वारा वीकली टारगेट दिया जाएगा, एनसीईआरटी बुक पढ़नी होगी। तो आपके पास मतलब टाइम नहीं रहेगा, सुबह से शाम तक आप बिजी रहेंगे संस्था में। और ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज आपकी सैटरडे टू सैटरडे होगी, सैटरडे को डाउट सेशन भी आपका होगा, तो आप लोगों को टेस्ट सीरीज भी देनी है, मतलब टेस्ट भी आप लोग देंगे, सभी बच्चों के लिए रहेगा। तो ये संस्थान के द्वारा जो है बैच प्रारंभ किया जा रहा है। मैं चाहता हूं कि आप सभी आएँ और आकर के जो है Workshop Session अटेंड कर सकते हैं। कोई भी बच्चा वर्कशॉप में आ सकता है, वर्कशॉप के लिए आप आएँ, आप गाइडेंस चाहते हैं, कुछ भी आते हैं वर्कशॉप में आप आइए, आकर के Class अटेंड करिए, ठीक है। तो ये जो है सूचना थी। अभी रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको azad ias academy app download करना है, वहाँ पे रजिस्ट्रेशन का कोर्स मिल जाएगा आपको अपने मोबाइल में, तो वहाँ से जाके कर लीजिए, ठीक है।
तो कोई चिंता वाली बात नहीं, यदि किसी तरह की दिक्कत होती है तो आप इसमें जो है आ, कमेंट कर सकते हैं, या फिर मैं नंबर फिर से एक बार लिख देता हूँ आपको, nine one one five two six nine seven eight nine, ठीक है, ये नंबर है, आपको इस नंबर पे काम करना है। जल्द इसका लाइव ऑफलाइन बैच भी लेकर के आएंगे आपको, तो उसकी सूचना आपको मैं एक दो दिन में दे दूंगा। लाइव ऑफलाइन भी इसका आ जाएगा सभी एप्लीकेशंस पे, तो लाइव ऑफलाइन पे जो घर बैठे करना चाहते हैं आप लोगों के पास भी विकल्प रहेगा, लाइव ऑफलाइन बैच से स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए, आप सभी का मोस्ट वेलकम है, मैं इंतज़ार करूंगा आपका। 16 तारीख को आप आइए, 16 तारीख को हमारा एक, एक कंप्लीट डिस्कशन होगा, एग्ज़ाम ओरिएंटेड, आपका खासकर सिलेबस हर चीज़ को लेकर एक प्रॉपर डिस्कशन होगा, आपके एग्ज़ाम की प्रवृत्ति और हर चीज़ को लेकर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए आप सभी अभी रजिस्ट्रेशन कराइए। रजिस्ट्रेशन जैसे ही कंप्लीट हो जाएंगे, जो लिमिटेड सीटें हैं उन सीटों के बाद ये ऑफ हो जाएगा आपका, अनपब्लिश हो जाएगा कोर्स, और फिर आप लोगों का इंतजार रहेगा। 16 तारीख को सभी आ जाइएगा, जो भी छात्र आना चाहते हैं। 16 तारीख को आप सभी का, 16 जुलाई जो आगामी है, अब बस आप आने ही वाले हैं, दो तीन चार दिन बचे हैं, तो आप आकर के Class यहाँ पे शुरू कर सकते हैं। संडे का एक दिन का गैप मिलेगा, फिर 18 तारीख से Monday to Friday class start हो जाएगी, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।